So friends, अगर आप सभी लोग खोज रहे हैं एक best of the best smart watch with ECG functionality और आप लोग चाहते हैं एक अच्छा heart rate monitoring smart watch या SpO2 monitoring smart watch, तो आप सभी लोग के लिए ये वीडियो सच में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ कुछ वर्ल्ड के सबसे best smartwatch, मतलब इंडिया नहीं मतलब पूरे वर्ल्ड में सबसे पॉपुलर, सबसे मोस्ट रिलायबल smartwatch, मतलब सबसे ज़बरदस्त क्वालिटी, इसके ऊपर कोई क्वालिटी आपको नहीं मिलेगी, उस तरह के smartwatch के आपको मैं यहाँ पर रिकमेंडेशन देने वाला हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है। और यहाँ पे जितने भी मैं आपको smartwatch दिखा रहा हूँ ये काफ़ी ज़्यादा ब्रांडेड है, ठीक है। इनका ब्रांड वैल्यू बहुत अच्छा है, इनके सेंसर काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है, ये बिल्कुल सस्ते वॉचेस आपको नहीं है, क्योंकि इनके ऊपर जो टेस्टिंग की गई ये सारे के सारे FDA approved है। मतलब यहाँ पे जितने भी वॉचेस मैं आपको दिखाऊंगा ये बाहर की कंट्रीज में ऑलरेडी इनको क्लिनिकल ट्रायल्स किया गया है, एक FDA level का इसको अप्रूवल मिल चुका है, जिनके कारण इनकी जो रीडिंग्स होती है वो बहुत ज़्यादा रिलायबल होती है। अगर आप कंपेयर करेंगे एक smartwatch की रीडिंग और एक डेफिनेटली जो हॉस्पिटल में रखा हुआ ecg की रीडिंग, तो आपको लगभग लगभग दोनों में ही अप्रॉक्स रीडिंग मिल जाएगी। मतलब इस लेवल की यहाँ पे टेस्टिंग की जाती है इन वॉचेस के ऊपर। यहाँ पे जितने भी वॉचेस मैं आपको रेकमेंड करने वाला हूँ इन सारे प्रोडक्ट्स की जो अमेजन एफिलिएट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इन वॉचेस में कोई भी आपको पसंद आता है तो डेफिनेटली आप इन चारों प्रोडक्ट में कोई से भी वॉचेस को परचेस कर सकते हैं। लेकिन आपको एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल मैं दिखाता हूं जो कि आप लोग अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, जहां पे एक इंडियन व्यक्ति थे जिन्होंने smartwatch के हेल्प के थ्रू अपनी जान क्या सेव कर लिया, क्योंकि उनका smartwatch कंटिन्यूसली उनको वार्निंग दे रहा था कि आपके हार्ट में थोड़ा इरेगुलर एक्टिविटीज़ हो रही है। तो जैसे ही उन्होंने अपने डॉक्टर से कंसल्ट किया, वहाँ पर उनको पता चला कि उनके आर्टरीज में करीब 99% ब्लॉकेज है। मतलब देख सकते हैं किस तरह से एक smartwatch ने उनकी जान यहाँ पे बचा ली। ये जितने भी smartwatch होते हैं ये आपकी हार्ट अटैक को डिटेक्ट नहीं करते हैं, सिर्फ ये डिटेक्ट करते हैं आपकी हार्ट रेट की इरेगुलर है, एबनॉर्मल है, और आपको आइडेंटिफाई करेंगे कि आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इस वीडियो को लास्ट में इसका मैंने छोटे से डिटेल में बाइंग गाइड बताया, जहां पे मैंने आपको और भी जानकारी दी है। सबसे पहले आप लोग ये best smart watch with ECG functionality देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको इसके बारे में और कुछ बताता हूं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। Let's begin the video.
जो फोर्थ नंबर का smartwatch मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है फिटबिट का चार्ज 5। फिलहाल जो इसकी कीमत चल रही है वो 12,500 रुपये के आसपास चल रही है। इसके अंदर आपको ECG and SpO2 दोनों ही ट्रैकर मिलते हैं, एक साल की वारंटी मिलता है और ये भी बाहर की कंट्रीज़ में एक FDA approved watch है। और अगर मैं बात करूं इसके अंदर भी आपका हार्ट रेट अगर लो या हाई होता तो आइए आपको नोटिफाई यहाँ पे करता है। इसके अंदर इसके फीचर्स काफ़ी सारे मिलेंगे, जैसे इसका डेली रेडीनेस स्कोर आपको मिलेगा, मतलब अगर आपने एक दिन पहले कुछ एक्सरसाइज वगैरह किया है तो ये बेस्ड ऑन आपकी एक्टिविटीज़ आपको बताएगा कि आपको रेस्ट लेना चाहिए या आपको वर्कआउट करना चाहिए, जो कि काफ़ी एक इंपॉर्टेंट फीचर है। आपकी बॉडी अगर रिकवर करना चाहती है तो आइए आपको नोटिफाई करेगा कि आपको रिकवर यहाँ पे करना चाहिए, आपको एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए। साथ साथ इसके अंदर जैसे SpO2 sensor है जो कि आपकी ब्लड में क्या ऑक्सीजन लेवल है और आपका हार्ट रेट कितना है, दोनों को एक साथ कंबाइन करके एक प्रॉपर आपको नोटिफिकेशन देता है कि आपको किस तरह से एक्टिविटी परफॉर्म करना चाहिए, आपको रेस्ट करना चाहिए। मतलब इस तरह से ये ना एक कंटिन्यूसली आपके मॉनिटर करता रहता है कि आप में ऑक्सीजन लेवल कितना या हार्ट रेट कितना आपको चल रहा है।
उसके साथ इसके अंदर आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट स्कोर भी मिलता है और अगर आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस रहते हैं तो इसके ऐप के थ्रू ये आपको कुछ एक्सरसाइजेज वगैरह भी रिकमेंड करेगा इसका जो ऐप है, ताकि आपका स्ट्रेस यहाँ पे कम हो पाए। और जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया, इसका जो ecg app है वो आपको कंटिन्यूसली आपका हार्ट रेट को मॉनिटर भी कर सकता है। लो होने पे आपको नोटिफाई करेगा, हाई होने पे नोटिफाई करेगा। अगर इरेगुलर अगर आपको हार्ट बीट चलता है उसमें भी आपको ये प्रॉपर नोटिफिकेशन दे पाएगा, ताकि आप डॉक्टर से जाके यहाँ पे कंसल्ट कर सकते हैं। इसके अंदर बिल्ट इन GPS है, मतलब आपको फ़ोन के साथ कैरी करने का कोई ज़रूरत नहीं है। इसका जो बिल्ट इन GPS है वो आपको स्पीड, आपका लोकेशन, आपका सब कुछ प्रॉपरली ट्रैक करेगा। मतलब आपको इसमें कहीं से भी फ़ोन रखने की ज़रूरत नहीं है, आपने कहाँ कहाँ कितना चला सब कुछ ये कंटिन्यूसली ट्रैक यहाँ पे करते रहता है। इसके जो साइज़ है ना वो काफ़ी स्मॉल है, मतलब ये एक यूनिसेक्स मॉडल है, मतलब गर्ल्स बॉयज़ दोनों ही इसको काफ़ी अच्छे से पहन सकते हैं। और जैसे मैंने इसके बारे में आपको ऑलरेडी बताया, जैसे कि जो डेली स्ट्रेस मैनेजमेंट स्कोर है जो कि आपकी मेजर करता है कंटिन्यूसली, और इसका जो ecg app है जो आपकी एट्रियल फिब्रिलेशन को भी डिटेक्ट करता है, जैसे सडनली एबनॉर्मल आपका अगर हार्ट बीट डिटेक्ट होता है तो ये आपको नोटिफाई करता है, और अगर एक पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड लेवल से लो होता है या हाई होता है उस केस में भी ये नोटिफाई करता है। साथ साथ इसके अंदर आपको स्लीप फीचर्स भी मिलता है, आपने कितना घंटा सोया, कितना ज़्यादा डीप स्लीप किया, सब कुछ ये इन्फॉर्मेशन देता है, और आपका कहाँ कहाँ ट्रैक किया वो भी इन्फॉर्मेशन आपको ये मिल जाता है। तो काफ़ी सस्ते में एक बेस्ट ये आपको वॉच मिल जाएगा। थर्ड नंबर का वॉच मैं आपको रिकमेंड करूँ वो है फिटबिट का सेंस। ये वाला मॉडल ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इसकी फ़िलहाल जो कीमत चल रही है वो 23,000 रुपये के आसपास चल रही है। इसके अंदर एक एडवांस फीचर है वो है इसका एलेक्सा बिल्ट इन, मतलब आप वो अपने smartwatch को ही कमांड दे सकते हैं। इसके अंदर भी आपका high and low heart rate detection आता है और बिल्ट इन GPS भी है, और आप लोग इसमें ना फ़ोन वगैरह भी अटेंड कर सकते हैं, मतलब इसके ब्लूटूथ के थ्रू आप लोग फ़ोन हो गया, कॉल वगैरह सब कुछ इसके अंदर कर सकते हैं। मतलब ये एक परफेक्ट smartwatch है। इसके अंदर भी आपको EDS scan वाला फीचर मिलता है जो कि कंटिन्यूसली आपकी बॉडी किस तरह से रिस्पॉन्स करे स्ट्रेस को, उसको मॉनिटर करता है। इसके अंदर स्किन टेम्परेचर, मतलब ये आपकी स्किन का टेम्परेचर को भी लेता है और देखता है कितना ज़्यादा उसमें वेरिएशन मिलता है, मतलब कंटिन्यूसली इसमें अंदर आपको मॉनिटर भी मिलता है। इसके अंदर भी हार्ट रेट, रिदम इरेगुलरिटी ये सब कुछ डिटेक्ट करेगा, और आप लोग चाहेंगे तो अपने रिजल्ट्स को डॉक्टर के साथ भी शेयर कर सकते हैं। मतलब इसका एक इनबिल्ट फीचर है जो कि आपकी जो हार्ट रेट है उसको डायरेक्टली अपने ऐप में ये फीड करता है और वहाँ से जो उसका रिजल्ट है वो आप लोग डॉक्टर के साथ यहाँ पे शेयर भी कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि इसके अंदर भी आपको बिल्ट इन GPS मिलता है, मतलब विदाउट फ़ोन आप लोग कहीं भी इसको लेके जा सकते हैं। इसके अंदर माइक भी है, स्पीकर भी है, आप लोग डायरेक्टली इसमें बात भी कर सकते हैं। और एक बार चार्ज करेंगे करीब 6 दिन की इसमें आपको बैटरी बैकअप मिल जाता है, और मात्र 12 मिनट की फास्ट चार्जिंग से इसके अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। मतलब बहुत हड़ी बड़ी में है ना, तो आप लोग एक दिन का बैटरी बैकअप बहुत जल्दी यहाँ पे चार्ज कर सकते हैं। और जैसे मैंने बताया कि इसके अंदर गूगल असिस्टेंट, एलेक्सा दोनों चलता है। अगर आपको न्यूज़ वगैरह चाहिए तो आप डायरेक्टली अपने फ़ोन में बोलिए कि आपको न्यूज़ बताए तो आपको न्यूज़ भी आपको फ़ोन बताएगा। और अगर आप चाहते हैं स्मार्ट होम अप्लायंसेस को कंट्रोल करना तो आप लोग स्मार्ट वॉचेस के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे अपने smartwatch को बोला कि टर्न ऑफ लाइट, तो आपके smartwatch के थ्रू आपकी लाइट यहाँ पे टर्न ऑफ हो जाएगी। लेकिन ये स्मार्ट डिवाइसेस पे ही यहाँ पे काम करता है। मतलब तरह तरह के इतने सारे फीचर्स इसके अंदर आप मिलते हैं, तो जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और फिटबिट की जो वॉचेस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, तो मैं आपको ये वाला प्रोडक्ट भी हाईली रिकमेंड करूँगा। आपके स्लीप स्कोर को भी मॉनिटर करता है, मतलब कितना अच्छे से सोए, कितना घंटा सोए, कब डीप स्लीप लिए, इस तरह के इसके अंदर काफ़ी सारे सेंसर्स वगैरह दिए हुए हैं, तो आप लोग इसको भी चेकआउट कर सकते हैं। जो सेकंड नंबर का best smart watch with ECG मैं आपको रिकमेंड करूँगा वो है Samsung Galaxy Watch 4 LTE variant. इसके ब्लूटूथ वेरिएंट, LTE variant दोनों आता है। इसके अंदर eSIM का आपको लगेगा। इसकी जो कीमत है वो करीब 31,000 के आसपास चलते रहती है। एक साल की इसमें आपको वारंटी मिलता है। इसके अंदर ना मतलब दुनिया के सारे सेंसर आपको मिल जाएंगे, इसके sleep monitor, activity tracker, heart rate monitor, और इसके थ्रू भी आप लोग चाहेंगे ना फ़ोन में बात कर सकते हैं, मतलब ना smartwatch के थ्रू ही आप लोग कॉल रिसीव कर सकते हैं। बैटरी लाइफ करीब आपको एक दिन की यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अगर मैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करूँ तो 1.5 GB का इसमें रैम है, 16 GB internal आपको इसमें इंटरनल मेमोरी मिलेगी और तरह तरह के इसके अंदर सेंसर वगैरह सब कुछ लगा है जो कि आपकी हार्ट रेट को कंटिन्यूसली यहाँ पे मॉनिटर करते हैं। इस smartwatch के थ्रू आप लोग अपना बॉडी कंपोजिशन को भी देख सकते हैं, मतलब इसका जो बायो एक्टिव सेंसर है वो काफ़ी अच्छे से आपका फैट परसेंटेज बताता है, स्केलेटल मसल बताता है, मतलब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ये आपको देगा। इसके डिज़ाइन वाइज देखेंगे तो इसका डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा स्लीक है और काफ़ी अलग अलग इसमें ना आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, मतलब कस्टमाइजेशन के काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं। ये काफ़ी कमाल का smartwatch है, सच बता रहा हूँ। एंड्रॉयड यूज़र अगर हमने तो आपको यही वाला एक सबसे बेस्ट वाला smartwatch मिलेगा, क्योंकि एप्पल में जाएंगे तो आप वो एप्पल सपोर्ट करेगा, लेकिन एंड्रॉयड अगर आपके पास फ़ोन है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप लोग ये सैमसंग गैलेक्सी का वॉच 4 ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो सेंसर्स वगैरह दिए हैं ना कि कितने अच्छे से ट्रैकिंग है, स्लीप हो, बात करना है, मतलब सब कुछ पॉसिबल है इस smartwatch के थ्रू। और जो इसका ecg है वो भी बहुत अच्छा है, बाहर की कंट्रीज़ में FDA approved है तो काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है। जो फर्स्ट नंबर का मैं आपको हाईली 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 रिकमेंड करूंगा, सबसे बेस्ट, वो है एप्पल का वॉच सीरीज 7। फिलहाल जो उसकी कीमत चल रही है करीब 47,900 के आसपास चल रही है। ये एक best smartwatch है, इसका जो ecg है सबसे ज़्यादा रिलायबल है। इसमें भी आपको काफ़ी सारे साइजेस वगैरह मिल जाएंगे, GPS का ऑप्शन इसके मिलता है, GPS plus cellular दोनों ही ऑप्शन मिलता है। इस smartwatch में आप लोग चाहें तो बात कर सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, ईमेल पढ़ सकते हैं, मतलब फ़ोन रखने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही एक चलता फिरता आप सभी के लिए फ़ोन है। IP6S dust and resistance and swim proof design के साथ आता है और इसमें भी आप ecg कभी भी ले सकते हैं और अपने रिजल्ट्स को डॉक्टर के साथ आप लोग शेयर कर सकते हैं। फॉल डिटेक्शन के साथ ही आता है, मतलब गलती से आप लोग गिरते हैं और कुछ देर में रिस्पॉन्ड नहीं करें तो आपका smartwatch ऑटोमेटिकली अपने नियर बाय हॉस्पिटल में आपका लोकेशन भेज देगा और उनको इन्फॉर्मेशन पहुंचा देगा, तो जो भी मेडिकल इमरजेंसी टीम है वो आप तक आपके लोकेशन के बेसिस में पहुँच जाएगा। 32 GB का इसके अंदर इंटरनल कैपेसिटी, मतलब आप लोग म्यूजिक को इसके अंदर ही स्टोर कर सकते हैं। 50 मीटर तक वाटर रेजिस्टेंस है, 18 आवर्स की इसके अंदर आपको बैटरी लाइफ मिलती है, मतलब बहुत ज़्यादा कमाल का है इसका बॉडी डिज़ाइन और वर्ल्ड में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, स्पेशली अपने ecg variant के लेके काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इसकी जो रीडिंग्स होती है वो बहुत ज़्यादा रिलायबल होता है, दिखने में काफ़ी क्लासी है, इसको पहनने में मज़ा ही अलग आता है। और एप्पल के आप लोग जितने भी जानते हैं कि जैसे प्रोडक्ट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन होते हैं। तो ये वाला मैं आपको वॉच हाईली रिकमेंड करूँगा अगर आपके पास आईफोन है, लेकिन अगर पास एंड्रॉयड है तो आप लोग डेफिनेटली सैमसंग का वॉच चेकआउट कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, अभी आप सभी लोग ने ये सारे के सारे smartwatches देखे जिसके अंदर ecg functionality मिलती है। ये smartwatches सच में आपकी हेल्थ को कंटिन्यूसली मॉनिटर करते हैं और इनको यूज़ करना बहुत ज़्यादा ईजी है। इन केस कभी भी आपको थोड़ा बहुत चेस्ट वगैरह में ऐसा पेन हो और आपको थोड़ा बहुत डाउट हो कि एक बार मैं अपना ecg check कर पाऊँ, तो ये smartwatches बहुत विद इन 30 सेकेंड आपकी रीडिंग्स को बता देते हैं। बेसिकली आपको smartwatch पहनना है और उसका जो छोटा डायल वाला नॉब है वहाँ पर आपको 30 सेकेंड के लिए ये उंगली को रखना पड़ता है। मतलब उसके सारे प्रोसीजर आपको उनके प्रोडक्ट के लिस्ट में मिल जाएंगे किस तरह से उसको रीडिंग लेना है। तो विद इन 30 सेकंड वो आपको पूरा डिटेल्स में बता देंगे कि आपका हार्ट रेट कैसा है, मतलब अच्छे से काम कर रहा है नहीं कर रही है, या कहीं इरेगुलर तो आपका हार्ट बीट नहीं है, सारा का सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। और अगर आप लोग चाहें तो उन रीडिंग को आप लोग डॉक्टर के साथ शेयर कर सकते हैं और बेस्ड ऑन डॉक्टर के रिकमेंडेशन आप लोग अपना ट्रीटमेंट वगैरह भी करा सकते हैं। मतलब ये कंटिन्यूसली आपको मॉनिटर, मतलब आपको वार्निंग्स भी देगा। अगर इन केस आपका हार्ट रेट काफ़ी ज़्यादा धड़क रहा है और तो भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आपका हार्ट रेट काफ़ी ज़्यादा लो धड़क रहा है, मतलब बीपी काफ़ी ज़्यादा लो है, तो भी आपका डिटेक्शन ये आपको वॉच बताएगा। अगर इन केस काफ़ी ज़्यादा इरेगुलर है, मतलब हार्ट बीट कभी सडनली बढ़ा कभी कम हो रहा है जिसके कारण स्ट्रोक होने का चांसेस आपको होता है, तो भी आपको ये डिटेक्शन करके बताएगा और इमीडिएटली आप अपने डॉक्टर के पास जा सकते हैं या हॉस्पिटल में जा सकते हैं और अपना जो आपका ecg का जो डेटा है उसको आप लोग डॉक्टर के साथ शेयर कर सकते हैं और आपकी वहाँ पे डेफिनेटली हेल्प हो पाएगी। मतलब सच में यार ये एक बहुत ही नेक्स्ट लेवल का यहाँ पे चीज़ हो गया है। मैं आपको ये बात क्लियरली करता हूँ, ये जितने भी smartwatches ये हार्ट अटैक को डिटेक्ट नहीं करते हैं, ये बेसिकली आपकी हार्ट रेट को मॉनिटर करते हैं। और उनको अगर कुछ भी थोड़ा बहुत गड़बड़ होता है, जैसे मैंने बताया कि लो होगा तो डिटेक्ट करेगा, हाई होगा तो डिटेक्ट करेगा, और बिल्कुल अब नॉर्मल अगर हार्ट बीट होगा तो भी आपको डिटेक्ट करेगा। इन सारे के अंदर बहुत सारे फीचर्स भी आते हैं, जैसे सडनली अगर आपको इसके अंदर मतलब आपने SOS वाला इमरजेंसी फीचर अगर इसमें एक्टिवेट किया है तो in case of emergency अगर आपको इरेगुलर हार्ट बीट या एफिब डिटेक्शन जैसा चीज़ आपको नोटिफाई होता है तो इमीडिएटली वो डॉक्टर्स को कॉल कर देगा, आपका लोकेशन भी भेज देगा, ताकि इन केस ऑफ इमरजेंसी आपके तक प्रॉपर टाइम से डॉक्टर पहुंच पाए या एम्बुलेंस पहुंच पाए और आपका प्रॉपर तरह से ट्रीटमेंट हो पाए। मतलब आप लोग देखिए इसको पहनने से कितने सारे फायदे आपको मिलते हैं। मैंने जैसे बताया कि ये ऑटोमेटिकली मॉनिटर करते रहता है और ऑटोमेटिकली अगर इसको लगेगा कि आप में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, आपके हार्ट रेट में गड़बड़ है, तो ऑटोमेटिकली वो आपके जो नियर बाय हॉस्पिटल है उस तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाएगा, आपका लोकेशन भी पहुंचाएगा। साथ ही साथ इसके अंदर आपको फॉल डिटेक्शन वाला भी फीचर मिलता है, जैसे सडनली आप गिर जाते हैं और आपका उस समय जैसे मान लो सडनली आप गिरेंगे कहीं पे भी, अगर उसके तुरंत आपके smartwatch में थोड़ा नोटिफिकेशन आना चालू होगा, आवाज़ आना चालू होगा। अगर वो कुछ मिनट्स तक अगर आप उसमें रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो भी वो ऑटोमेटिकली आपका जो प्रेजेंट लोकेशन है वो इमीडिएटली किसी नियर बाय हॉस्पिटल में शेयर करेगा, ताकि आप तक, आपके लोकेशन तक प्रॉपर जो एम्बुलेंस है वो पहुंच पाए। मतलब देखिए कितना सारा एडवांस फीचर्स के साथ आता है। साथ साथ ये आपके स्लीप को भी मॉनिटर करता है, मतलब आप कितने अच्छे से सो रहे हैं, कितना ज़्यादा आप लोग खाना खा रहे हैं, कई में आप लोग BMI आप लोग ट्रैक कर सकते हैं, कैलोरीज को भी ट्रैक कर सकते हैं, स्लीप मॉनिटर कर सकते हैं, स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर सकते हैं, कितना स्ट्रेस है, मतलब इस तरह के दुनिया भर के फीचर हैं। साथ साथ आप उसके अंदर कॉलिंग भी कर सकते हैं। मतलब ये सारे फीचर्स के साथ तो ये जो smartwatch है ना एक कंप्लीट पैकेज बनता है। और मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, अगर आपके पास अच्छा खासा बजट है, आप लोग चाहते हैं अपने लिए एक सेफ्टी के लिए एक अच्छा चीज़ करना, तो डेफिनेटली इन smartwatches को आप लोग परचेज कर सकते हैं। सो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को ये सारी जानकारी समझ में आई होगी। अगर कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट में मुझे पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा। और जैसे मैंने वीडियो को स्टार्टिंग बताया, इन सारे प्रोडक्ट्स के जो लिंक है, अमेजन के जो लिंक है मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, पसंद आएगा तो वहां से जाकर आप लोग उस प्रोडक्ट को परचेज भी कर सकते हैं। सो वीडियो पसंद आए, जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके मुझे जरूर बताएगा, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करके भी बता सकते हैं। मैं अपने तरफ से मैंने पूरी कोशिश की कि आपको मैं सारे के सारे टर्म समझा पाऊँ, किस तरह से smartwatches काम करते हैं, कितना ज़्यादा है ये हेल्पफुल होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को पसंद ही ज़रूर आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching, enjoy.